नमस्ते सदावत्सले मातृभूमि। United State of America, Donald Trump अभी बैठे हुए हैं और बाइडन आने वाले हैं। डोनाल्ड ट्रंप के रहते हुए उनके मिनिस्टर ऑफ स्टेट्स यानी कि foreign minister Pompeo, Mike Pompeo या माइकल पॉम्पियो अभी लगातार काम कर रहे हैं और डोनाल्ड ट्रंप भी अपनी पोस्ट पर लगातार काम कर रहे हैं जब तक कि बाइडन सीट पर नहीं आ जाते। हमने पहले भी आपको कई बार बताया है कि यूएसए की एक पॉलिसी डिसाइड उनका प्रेसिडेंट नहीं करता है, वो यूएसए में पॉलिसी थिंक टैंक बनाते हैं और सबसे ख़ास बात यह है कि उसको इम्प्लीमेंटेशन करने के लिए व्हाइट हाउस आता है और व्हाइट हाउस के पास पूरा एक कंसर्न है जो इम्प्लीमेंट करता है। ये भी एक बड़ी ख़ास बात है कि यूएसए में जो भी प्रेसिडेंट बैठता है उसके पास स्टेट के अंदर काम करने के लिए नहीं होता कुछ, उसके पास सिर्फ तीन सब्जेक्ट होते हैं। वो तीन सब्जेक्ट हैं फॉरेन अफेयर्स, डिफेंस और कम्युनिकेशन। तो फॉरेन अफेयर्स को लेकर यूएस जो है वो पूरे वर्ल्ड में काम करता है और डिफेंस के इक्विपमेंट बेचता है जहां से वो अपने खर्चे निकालता है और अपनी डिफेंस को ध्यान में रखता है। तो जहां तक गूगल, जीमेल, माइक्रोसॉफ्ट, ये सब यूएस डिपार्टमेंट के काम हैं और यूएस डिपार्टमेंट इनको बाकायदा फंडिंग करता है। उस ये जो टेक्नोलॉजी आज गूगल ने या माइक्रोसॉफ्ट ने या और बहुत सारे ऐप और कंपनियां हैं जो आज पब्लिश की हैं, यानी कि उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे में हम मान के चलें कि उस समय पब्लिश की हैं, वो यूएसए के पास, उनकी मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के पास 1950 1945 में थी। यानी कि 1945 में वो इंटरनेट का इस्तेमाल करते थे और जिस समय उन्होंने हेरोशि-, हिरोशिमा में और साकानाकी में बॉम्ब डाला था उस समय उनके पास इंटरनेट की टेक्नोलॉजी थी, संसार को ये पता नहीं था। नब्बे इक्यानवे में उन्होंने ओपन किया और पब्लिक के लिए छोड़ा और भारत के प्रधानमंत्री, उस समय के प्रधानमंत्री, और मैं कहूँ कि पचासी छियासी में उन्होंने ये पब्लिश किया था और, अ, सब संसार को दिया था, उस समय के प्रधानमंत्री टेक्नोलॉजी लेकर आए, ले आए, लेकिन सिक्योरिटी थ्रेट नहीं सोच पाए। नतीजा निकला कि भारत की सिक्योरिटी भी आज यूएस के हाथ में है, एक एक बात भारत की यूएसए के हाथ में है, क्योंकि डेटा सेंटर सारा उनका है। हम चीन के ऐप पर बैन लगाते हैं क्योंकि वो सिक, वो, वो चोरी करते हैं, डेटा यहाँ से ले जाते हैं, जासूसी करते हैं, लेकिन हम यूएस के लिए तो पूरा खोल चुके हैं 1985-86 में ही। ये एक बड़ा इशू है। लेकिन सवाल यहाँ पर यह है कि वो जो इन सब के माध्यम, सोशल मीडिया के माध्यम से भी भारत की जासूसियाँ करते हैं और इसके अतिरिक्त वो पूरे विश्व में एक बैलेंस देखते रहते हैं कि उनका लाभ कहाँ है।
ये उनके पास कोई और दूसरा काम नहीं है, उनके प्रेसिडेंट के पास कोई विशेष काम नहीं होता। प्रेसिडेंट और उसकी मिनिस्ट्री के पास फॉरेन अफेयर्स, डिफेंस और कम्युनिकेशन ही होता है। इंटरनल मामले उनके सारे स्टेट्स देखते हैं। स्टेट एक्चुअली वो स्टेट नहीं है, वो सारे कंट्री हैं जो एक एग्रीमेंट के तहत यूरोपियन यूनियन टाइप उन्होंने एक यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका बनाया। लेकिन इतने लंबे समय तक से प्रैक्टिस होने के बाद, चूंकि वो 250 वर्ष 300 वर्ष से प्रैक्टिस में है, इसलिए लंबे समय से प्रैक्टिस के बाद अब चूंकि डिफेंस यूएस के पास है, इसलिए वो अब एक कंट्री की तरह हमें देखता है। वो छोटे-छोटे जो उसके अंदर के कंट्री 50 हैं, वो कंट्री न देखकर हमको स्टेट देखते हैं। इसीलिए वहाँ पर साउथ अमेरिका में लगातार गृह युद्ध चलता है। इसमें कैलिफोर्निया मेन स्थान है जहाँ गृह युद्ध चलता है। हम सबको याद होगा कि एक यूएस के महान प्रेसिडेंट हुए जिनके समय पर बहुत कुछ वहां पर हो चुका था, लेकिन उन्होंने रातों रात पांचों लाख लोगों की हत्याएं करवाई। मैं उनका नाम बाद में बताऊंगा। लेकिन अभी आप माइक पॉम्पियो का जो स्टेटमेंट आया चाइना और pakistan को लेकर, वो विशेष महत्व की बात है कि चाइना और pakistan दोनों ही इस समय उनकी एक लिस्ट बनाते हैं जिसको वो सीपीसी कहते हैं। सीपीसी से मतलब है countries of particular concern. Countries of particular concern, इस तरह की वो एक सीपीसी शॉर्ट में हम कहें उसकी एक लिस्ट बनाते हैं। उस लिस्ट को वो हर हर वर्ष पब्लिश करते हैं। आपको याद होगा कि जॉर्ज डब्ल्यू बुश, उसने धुरी राष्ट्र घोषित किया था। उन्होंने जब धुरी राष्ट्र घोषित किया था तब उन्होंने उसमें सीरिया रखा था, उसमें उन्होंने कोरिया रखा था, उसमें उन्होंने और रशा रखा था या इराक रख, रखा था, ईरान रखा था। धुरी राष्ट्र, इस तरह से सीपीसी की लिस्ट वो जारी करते हैं। उस सीपीसी की जो अभी लिस्ट जारी हुई है, माइक पॉम्पियो ने जो स्टेटमेंट कल दिया या आज दिया, उस स्टेटमेंट में उन्होंने कुछ कंट्रियों के नाम लिए और उन्होंने कहा कि ये सारे कंट्री सीपीसी में हैं जिसमें चाइना और pakistan भी शामिल है। क्या है सीपीसी का मामला? उन्होंने कहा कि systematic and egregious violation of religious freedom, ये वो कंट्री हैं जहां पर धार्मिक स्वतंत्रता बिल्कुल भी नहीं है और ये अपने धर्म को छोड़कर जिस प्रकार से भी वायलेशन कर सकते हैं वो करते हैं। हम सब जानते हैं कि pakistan किस स्तर पर चला जाता है, जिसमें 23% हिंदू आज़ादी के समय पर था, वो आज 2% के अंदर रह गया। तो पॉपुलेशन बढ़ने की बजाय वो सब कहाँ चले गए, ये इसका इलस्ट्रेशन है। दूसरा, चाइना, जिसको पॉम्पियो कहते हैं कि हम इनको सीपीसी में रख के रखते हैं और ये रिलीजियस फ्रीडम नहीं देते, उसमें उइगर मुसलमान सबसे सर्वोत्कृष्ट एग्जाम्पल है, क्योंकि वो ईस्ट तुर्कमेनिस्तान है, तुर्किस्तान है। ईस्ट तुर्किस्तान उसका पुराना नाम था, उसके बाद इन्होंने उसका जिनशांग या शिनजियांग उसका नाम रखा और वहां मुसलमानों को फ्रीडम पूरी खत्म कर दी।
मुसलमानों की फ्रीडम वहाँ ख़त्म की, एक बात समझ में इसलिए आता है क्योंकि वो एक ऐसी कौम है जो फ्रीडम ऑफ रिलीजन के नाम से लोगों की हत्याएं करती है, फ्रीडम ऑफ रिलीजन के नाम से लोगों के फंडामेंटल राइट वायलेट करती है, फ्रीडम ऑफ रिलीजन के नाम से पता नहीं क्या-क्या करती है। लेकिन वो दूसरी तरफ संसार की सबसे शांत कौम, हिंदुओं की एक उपकौम जिसको बौद्ध कहते हैं, बौद्ध समाज जो कि तिब्बत में है, दलाई लामा और लामा परिवार, उन परिवारों का जिस समय तिब्बत पर उन्होंने कब्जा किया उनके जड़ें काट दी। ये जड़ें काटना बुद्धिस्ट समाज की और बुद्धिस्ट समाज को वहां ख़त्म कर देना और रिलीजन के नाम से सारे अधिकार ख़त्म कर देना और केवल एक मॉडल जिसको वो इकोनॉमिक मॉडल कहते हैं अपने में, वो उस मॉडल के नाम पर कत्लेआम करना और लोगों की हत्याएं करना और मंदिरों की ज़मीनें, मंदिरों मठों का स्थान, इनको डिस्ट्रॉय कर देना, ये चाइना ने अपने प्रोफेशन में शामिल कर रखा है। इसलिए इन दोनों कंट्रियों को सीपीसी में उन्होंने रखा है। सीपीसी में यही दो कंट्री नहीं है, ऐसे उन्होंने दस कंट्रियों के नाम इसमें कल गिनाए। उन दस कंट्रियों में Burma, China, Eritrea, Iran, Nigeria, DPRK, Saudi Arabia, Pakistan और तजाकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान, इनको उन्होंने रखा हुआ है। इसके लिए उन्होंने बाकायदा एक कानून बनाया हुआ है और वो कानून कैसा है, वो कानून कुछ इस प्रकार का है कि वो कहते हैं कि हमारे पास इंटरनेशनल रिलीजियस फ्रीडम एक्ट 1998 है जिसमें कुछ प्रावधान है और उसके तहत हम पूरे संसार में जो रिलीजियस फ्रीडम लोगों की है उसको इस्टेब्लिश करते हैं। हालांकि यूएस का ये हथियार भी हम कह सकते हैं कि उनको जिस कंट्री में डिस्टर्बेंस करना होता है उस कंट्री में इस हथियार का इस्तेमाल वो पहले से करना शुरू कर देते हैं और इनको वो धुरी राष्ट्र कहना शुरू कर देते हैं, जिसके आधार पर वो कंट्रीज अपने आप को समझ जाएं कि वो क्या करने जा रहे हैं। इसके अतिरिक्त उन्होंने कुछ और कंट्रियों के नाम लिए जिसमें कोमोरोस, क्यूबा, निकारागुआ और रशिया, इन पर उन्होंने कहा इन चार कंट्रियों पर मेरी नज़र है, यूएस की नज़र है और ये दस कंट्री सीपीसी में हैं और इन कंट्रियों में रिलीजियस फ्रीडम कैसे बहाल हो उसके लिए यूएस काम करेगा और लगातार करता रहेगा, इसके लिए यूएस प्रतिबद्ध है। तो पाकिस्तान, जब यूएस पाकिस्तान के साथ खड़ा था तब उसको ये सीपीसी दिखाई नहीं दे रहा था, जबकि भारत लगातार ये संसार भर को बता रहा था कि कंट्रीज रखिए, कंट्रीज टेररिस्ट कंट्री होते हैं, स्टेट स्पॉन्सर्ड टेररिज्म होता है।
हमको याद होगा कि अटल बिहारी वाजपेयी ने जिस समय पेंटागन पर हमला हुआ यूएस में, उससे पहले वाले सेमिनार में कहा था इंटर यूएनओ के कि आप अभी नहीं समझ पा रहे हैं, लेकिन ये जो इस्लामिक टेररिज्म है ये पूरे विश्व के लिए खतरा है, ये पूरे विश्व को अपनी चपेट में लेगा। वाजपेयी जी के कहने का अभी बहुत समय नहीं हुआ, सिर्फ 20 वर्ष बीते हैं और 20 वर्ष के अंदर संसार को ये समझ आ गया है, पूरे वर्ल्ड को ये समझ आ गया कि नहीं, ये चेहरा अब इस समय कंट्रियों का है। इन कंट्रियों में उन्होंने टर्की को क्यों नहीं रखा, मैं ये सोच नहीं पा रहा हूँ, क्योंकि टर्की जो है इस समय हिंदुस्तान के कश्मीर में टेररिज्म फैलाने के लिए फिदायीनों का का सिलेक्शन कर रहा है। उनको 2 लाख रुपए उन्होंने अनाउंस, दो हज़ार डॉलर्स उन्होंने अनाउंस किए हैं कि दो हज़ार डॉलर हम एक व्यक्ति को देंगे, जाओ कश्मीर को मुक्त करवाओ, इस्लाम के नाम से मुक्त करवाओ। मुझे लगता है कि जो यूएस की पॉलिसी है या यूएसए ने जिस प्रकार इनको जिस लिस्ट में रखा हुआ है वो काबिल तारीफ है, विश्व भर को इसमें रखना चाहिए। उन्होंने आगे कहा अल शबाब, अलकायदा, बोको हरम, हयात तहरीर असलाम, Houthi, ISIS, ISIS Greater Sahara, ISIS West Africa, Jamaat Nasr al Islam wal Muslimin और तालिबान, ये उनके टारगेट हैं। इनको उन्होंने इंटाइटीज ऑफ पार्टिकुलर कंसर्न में रखा है, यानी कि ईपीसी, सीपीसी में कंट्रीज़ हैं और ईपीसी में ये पार्टिकुलर कंट्रीज़ हैं जो कि जिनको उन्होंने इस लिस्ट में रखा हुआ है, और वो भी इंटरनेशनल रिलीजियस फ्रीडम एक्ट 2016 के तहत हैं। आपको ये सबको, हमको सबको मालूम है कि भारत में जो संगठन काम करते हैं उन संगठनों में के नाम भी इसमें शामिल हैं, और ये जो संगठन भारत में काम कर रहे हैं इनको लेकर भारत सरकार बहुत चिंतित है। यूएस हमारा साथ इस विषय पर दे रहा है, और अगर यूएस की तरह यूएनओ भी ऐसा करे लेकिन इम्प्लीमेंटेशन की पॉलिसी साथ में बनाए तो ज़्यादा अच्छा होगा कि यूएनओ अगर कोई बात कहता है तो इम्प्लीमेंट कैसे हो, उन कंट्रियों को कैसे सबक सिखाया जाए, उन कंट्रियों को कैसे घेरा जाए, और ऐसे रिलीजियस उन्माद फैलाने वाले कंट्रियों को कैसे नेस्त नाबूद किया जाए, क्योंकि इनका कोई इलाज नहीं है। आप केवल स्टेटमेंट देंगे, जब तक इनको समूल नष्ट नहीं किया जाएगा तब तक इसका कोई और इलाज नहीं, क्योंकि इनकी बेसिक एजुकेशन, जो बेसिक प्लेटफॉर्म होता है वो ही गलत हो गया है, और बेसिक प्लेटफॉर्म जिसका गलत हो जाए उस प्लेटफॉर्म को मिटाकर नई किताब लिखना बहुत मुश्किल काम हो जाता है। पैदा होने वाला इन इन कंट्रियों में पैदा होने वाला बच्चा जन्म से ही एक रॉन्ग फिलॉसफी सीखने लगता है, जिसमें वो कहता है कि ये सारी कायनात हमारे लिए दी गई है, ये कायनात को हमारे लिए बनाया गया है और हम इसका उपभोग नहीं करेंगे, हम इसको नष्ट भी करने का अधिकार रखते हैं और इसका इस ये सब हमारे लिए है और, और ऊपर वाला फिर से और फिर से और फिर से बनाएगा। तो जिसको ये फिलॉसफी बचपन से बता दी गई हो, जिसको ये बचपन से बता दिया गया हो कि मुर्गे को काटने से शहादत होती है और ऊपर वाला खुश होता है, ऐसी कौम को क्या समझाया जा सकता है, इन कंट्रियों को क्या समझाया जा सकता है और कौन समझाएगा। इसलिए इस तरह के कंट्री जिनमें इस तरह के उन्माद हैं उनको सीपीसी में मत रखिए। ये सुनिश्चित करिए कि इनको इस लिस्ट में रखने के बाद इनको समाप्त कैसे किया जाएगा या फिर इनमें वापसी कैसे लाई जाएगी। जो ये रिलीजियस उन्माद फैलाने वाले बेसिक एजुकेशन दी गई है, इस एजुकेशन से उसको कैसे बाहर निकाला जाए और फर्दर एजुकेशन ना वहाँ लागू हो, इस एजुकेशन पर वैन वहाँ पर लग जाए जैसा फ्रांस ने अपने यहाँ लगा लगाने का कोशिश की है, वैसा कुछ हो तो ही इसमें सुधार हो सकता है, अदरवाइज नहीं हो सकता। इसलिए अमेरिका ने जो चाइना और pakistan को जिस कैटेगरी में रखा है वो काबिल तारीफ़ है और चाइना और pakistan दोनों ही उन्मादी कंट्री इस समय बन चुके हैं। अपने अस्तित्व को कहाँ ले जाएं, इसके लिए वो क्या करना चाहते हैं, ये जग जाहिर है। मुझे लगता है कि हम सबको इस पर ध्यान देना चाहिए और पूरे विश्व को यूएनओ पर प्रेशर बनाना चाहिए कि इन कंट्रियों पर केवल नाम इनका ना आए, इनको किसी न किसी तरह से सबक सिखाया जाए ताकि ये ऑनलाइन रह सके। Thank you very much.
जाना हमारे ऐप को डाउनलोड करें और लॉ पढ़ें।